मेरा नाम है Michelle. I am thinking of, मैं सोच रहा हूँ कि, ओके, थिंकिंग का मतलब तो हमें पता ही है। थिंकिंग का मतलब होता है कि आप कुछ सोच रहे हैं। जब आप कहते हो मैं सोच रहा हूँ, आप किसी की, किसी को बता रहे हैं कि आप किसी टॉपिक के बारे में सोच रहे हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। मैं एक मूवी देखने का सोच रहा हूँ। I am thinking of watching a movie. यहाँ पर आप ऑफ लगाएंगे, ना कि टू। मैं एक छुट्टी पर जाने का सोच रहा हूँ। I am thinking of going on a vacation. मैं एक जिम ज्वाइन करने का सोच रहा हूँ। I am thinking of joining a gym. Thank you so much मेरे साथ ये लेसन देखने के लिए। मैं जल्द ही वापस आऊँगी एक और बहुत यूजफुल एक्सप्रेस english lesson के साथ। Bye bye.